लोकसभा चुनाव से पहले केंद्र की भाजपा सरकार ने एक और बड़ा फैसला किया है। सरकार ने petrol और डीजल की कीमतों में दो रुपये प्रति लीटर की कमी करने का फैसला किया है। नई दरें 15 मार्च से आज सुबह से लागू होगी। राष्ट्रीय राजधानी में petrol की कीमत अब चौरानवे दशमलव सात दो रुपये प्रति लीटर होगी, जो फिलहाल छियानवे दशमलव सात दो रुपये प्रति लीटर है। ऐसे ही डीजल सतासी दशमलव छः दो रुपये में मिलेगा, जो अब भी नवासी दशमलव छः दो रुपये प्रति लीटर है। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने ट्वीट किया कि petrol और डीजल के दाम दो रुपये कम करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि करोड़ों भारतीयों के अपने परिवार का हित और सुविधा सदैव उनका लक्ष्य है। केंद्रीय मंत्री ने महाकवि रामधारी सिंह दिनकर की कविता के जरिए पीएम मोदी की सराहना की और उन्होंने लिखा, वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ, अतुलित यश क्रेता कौन हुआ, नौ धर्म प्रणेता कौन हुआ, जिसने न कभी आराम किया, विघ्नों में रहकर काम किया। उन्होंने आगे लिखा, जब विश्व मुश्किल दौर से गुजर रहा था, विकसित और विकासशील देशों में petrol के दामों में 50 से बहत्तर प्रतिशत तक की बढ़ोतरी हुई और हमारे आसपास के कई देशों में तो petrol मिलना ही बंद हो गया था। तब भी उन्नीस सौ तिहत्तर के बाद आए 50 साल के सबसे बड़े तेल संकट के बावजूद पीएम मोदी के दूरदर्शी और सहज नेतृत्व के कारण मोदी के परिवार पर आंच नहीं आई। भारत में petrol के दाम बढ़ने के बजाय पिछले ढाई सालों में चार दशमलव छह पाँच प्रतिशत कम हुए। उन्होंने आगे लिखा कि भारत में ईंधन की सप्लाई निरंतर बनी रहे, सस्ते दामों पर बनी रहे और हमारे कदम निरंतर हरित ऊर्जा की ओर बढ़ते रहे। यानी भारत ने ऊर्जा उपलब्धता, सामर्थ्य और स्थिरता को बरकरार रखा। भारत इकलौता ऐसा देश था जहां petrol और डीजल के दाम बढ़े नहीं बल्कि कम हुए। उन्होंने हमने जहां भी अपने देशवासियों के तेल खरीदा। नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने से पहले हम 27 देशों से कच्चा तेल खरीदते थे, लेकिन उनके नेतृत्व में हमने देशवासियों को सस्ता Petrol, Diesel और गैस पहुंचाने के लिए इस दायरे को बढ़ाया और अब हम उनचालीस देशों से मोदी परिवार की ज़रूरतों को पूरी करने के लिए कच्चा तेल खरीदते हैं। बता दें कि केंद्र सरकार ने आम लोगों को राहत देते हुए Petrol Diesel पर दो रुपये एक्साइज ड्यूटी घटाने का फैसला किया है। इस वजह से Petrol Diesel के दामों में कमी आई है। आज नई दिल्ली में petrol चौरानवे दशमलव सात दो रुपये प्रति लीटर और डीजल सतासी दशमलव छः दो रुपये प्रति लीटर है। वहीं पटना में petrol एक सौ पाँच दशमलव एक आठ रुपये प्रति लीटर और बानवे दशमलव जीरो चार लीटर प्रति है। इसके अलावा लखनऊ में petrol चौरानवे दशमलव छः पाँच प्रति लीटर और डीजल सतासी दशमलव सात छः रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि राजस्थान की राजधानी जयपुर में petrol एक सौ चार दशमलव आठ आठ रुपये प्रति लीटर और डीजल नब्बे दशमलव तीन छः रुपये प्रति लीटर है। वहीं मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में petrol एक सौ छः दशमलव चार सात रुपये प्रति लीटर और डीजल इक्यानवे दशमलव आठ चार रुपये प्रति लीटर है। इसके अलावा झारखंड की राजधानी रांची में petrol संतानवे दशमलव आठ एक रुपये प्रति लीटर और डीजल बानवे दशमलव पाँच छः रुपये प्रति लीटर है। गौरतलब है कि उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में भी Petrol Diesel का दाम कम हो गया है। देहरादून में petrol निन्यानवे दशमलव छः नौ रुपये प्रति लीटर और डीजल तिरानवे दशमलव तीन एक रुपये प्रति लीटर है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में petrol सौ दशमलव तीन नौ रुपये प्रति लीटर और डीजल तिरानवे दशमलव तीन तीन रुपये प्रति लीटर है। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि Petrol Diesel में लोकसभा चुनाव से पहले दो रुपये की कमी हुई है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।